ये फ्रेंस आपका अपना यूटूब चैनल उत्ते जी के ट्रिक में स्वागत है आशा करता हूँ आप स्वस्त होंगे अच्छे होंगे आई दिन हमारी वीडियो देख रहोंगे तो फ्रेंस आज जो प्रेक्टिस एड लेकर आओं बहुत ही महपूर प्रेक्टिस एड है आपको बताना भासा की सबसे छोटी ठीकाई क्या है तो ये उप्सन में है बाड बी में है दुहेंई सी में है सब्द और डी में है बाग क्या है तो इसको सही अंसर होगा हमारा बाड चलिए फ्रेंस अगला प्रेस्टिन देखते हैं मामा का तश्रम क्या है आपको बताना फ्रेंस मामा का तश्रम क्या है ये उप्सन में मुसल बी में है मकर सी में है मातूल डी में है मास इसको सही अंसर होगा मातूल यानि मामा का तश्रम क्या होता है मातूल चलिए फ्रेंस अगला प्रेस्टिन देखते है यब का क्या है A option में है जो B में है यूवा C में है यग B में है योगी तो इसका सही आंसर होगा A option यह नि जो चलिए friends अला प्रेसन देखते हैं ओस्ट आकिरती के अधार पर स्वर कितनी प्रकार के होते हैं आपको उताना ओस्ट आकिरती के अधार पर स्वर कितनी प्रकार के होते हैं A option में है 2 B में है 4 C option में है 3 B option में है 6 तो इसका जो सही आंसर होगा 2 कौन-कौन से होते हैं यह इसका सही आंसर होगा 2 कौन-कौन से होते हैं एक होता है बिर्थाकार और है बिर्थाकार बिर्थाकार होते हैं जिने बोलते हैं में होट बिरत की तरह बन जाएं चलिए फ्रेंड्स अगला प्रेस्टन देखते हैं निम लिखित में कौन सा सब्द तस्ब्द है आपको बताना है निम लिखित में कौन सा सब्द तस्ब्द है यह ओप्शन में है कुवारा बी में है कूप सी में है कुलहाडी डी में है गांट इसका सही अंसुरा है हमारा बी यहीं कूप चलिए फ्रेंड्स अगला प्रेस्टन देखते हैं, निमली खित में से तस्षम सब्द है, आपको बताना है, निमली खित में से तस्षम सब्द है, A option में है अब गुर, B में है ओगुन, और C में है ओगुर, और D में है अब गुर, तो इसका सही आंसर होगा, A option, कौन से होगा, A option, चलिए फ्रेंड्स, अगला प्रेस्टन देखते हैं, धात्री का अन्यकार्थी सब्द है, यानि धात्री का अन्यकार्थी सब्द है, इसके चार option दिये हुए हैं, आपको बताना है, यह option में है सक्ती, B में है नदी, C में है इस्तन, और D में है प्रत्वी, तो धात्री का जो अन्यकार्थी सब्द होता है, वो होता है प्रत्वी चलि फ्रेंट्स अगला प्रेस्ट देखते है पाली का अनिकार्थी सब्द है आपको बताना है पाली का अनिकार्थी सब्द है ए उप्षन में है हल B में है कुंड C में है इस्थान और D में है किनारा उसको जो सही अंसर होगा हमारा किनारा यानि पालिका निकार्थी क्या होता है किनारा चलिए फ्रेंट्स अगला प्रेशन देखते हैं विसेसर की सब्दी की विसेस्ता बतलाते हैं आपको बताना है विसेसर की सब्दी की विसेस्ता बतलाते हैं O option में हैं संगया, B में है सर्वनाम, C में है सर्वनाम इसका जो सही अंसर होगा हमारा सर्वनाम और संगया की ज़िसेता बत्काते हैं कितने परकारक होते हैं कारक के आठ परकार होते हैं चलिए फ्रेंश अगला प्रसन देखते है निम्ण में से कौन सब गुलबाचक विसेशल नहीं है आपको बताना है निम्ण में से कौन सब गुलबाचक विसेशल नहीं है यह option में है टिकाव, B में है गुजराती, C में है लंबा, D में है प्रतियेक यानि आपको बताना है गुलबाचक विसेशल नहीं है इसको सही answer होगा हमारा B यह प्रतिए यह सब क्या है यह विसेशता बताते है और यह गुर्वाचक नहीं है यह किसकी संग्या सरवनाम की विसेशता बताते है चलिए friends अगला प्रस्टन देखते है निन में से कौन गुर्वाचक विसेशन नहीं है आपको बताना है निन में से कौन गुर्वाचक विसेशन नहीं है A option में है बहूत B में है निचला C में है चंकीला D में है दुबला उसको सही answer होगा हमारा A option होगा बहूत और यह क्या है सब? यह हमारे गुर्वाचक है किसी बस्तू का गोड या दोस बताते हैं चली अगला प्रसन देखते हैं गहरा काला कुत्ता भोक रहा था यानि गहरा काला कुत्ता भोक रहा था बाक्ये में कौन सा पदवंध है आपको बताना है बाक्ये में कौन सा पदवंध है इसका जो सही आंसर होगा हमारा बारे का बी ओप्शन होगा यानि संग्या पदवन्द चलिए फ्रेंट्स अगला परस्टन दिखते हैं अगर वीडियो परसंद आ रही हो फ्रेंट्स तो वीडियो को लाइक कर दें और अपनी दोस्तों में सेयर करें चलिए देखते हैं विकारी और एविकारी सब्दों के कितनी बेहिद हैं आपको उताना फ्रेंट्स विकारी और एविकारी सब्दों के कितनी बेहिद हैं यह उप्शन में है दो बी में है चार सी में है चार और डी में है आठ तो इसका सही आंसर होगा हमारा आठ विकारी क्य होते हैं इसमें क्या होता संग्या departments is Hai सَर्वναम किर्डिया और संय सब्सक्रा किर्डिद्डर विकारी की का बात करें दन्या बिकारी मैं आता है हमारा संबंद वर्थक समुच्य वर्थक किर्ड़ किर्ड विसंद्षार और विस्माधी बिसमादी यानि चार इसी के होते हैं चार इसके होते हैं इसने पूछा बिकारी और ए बिकारी सब्दों के कितने बेद होते हैं तो दोनों को मिलाकर कितने होते हैं आठ बिकारी में परिवर्तम हो सकता है और ए बिकारी में परिवर्तम नहीं होता है जैसे कि ए उपसर्व जो संसी तो इसका जो चलीं प्रोट्स देखते हैं भारत की पहली सास्त्रिय भासा है आपको उताना भारत की पहली सास्त्रिय भासा है A option में हिंदी, B option में संस्क्रत, C option में तमील और D option में उल्डिया अगर इसका सही आंसर देखें हम पंद्रेगा तो इसका सही आंसर होगा हमारा तमील यानि भारत की पहली सास्त्रिय भासा कून सी है तमील यह पुरानी भासा है सबसे ओर नविंतान कून सी है ये कून सी है नविंतां ओड़ेस अगला प्रफेसशन देखते हैं परवत का पर्याई बच्छी सब्ध है आपको बताना है परवत का पर्याई बच्छी सब्ध है यह ओप्शन यानि स्यल चली फ्रेंट अगला प्रेशन देखते हैं गंगा का परियाई बच्छी सब्द कौन सा है आपको उताना है गंगा का परियाई बच्छी सब्द कौन सा है यह ओप्शन में भागी रथी बी ओप्शन में त्रेंग नी सी में है टित्नी और डी में आप यानि इसका जो सही आंसर होगा हमारा यह option होगा वागीधी यह गंगा का परियाइव चलिए friends अगला प्रैस्ट देखते हैं धातू के बाद लगने से पूर्व कालिक किरिया बनती है आपको बताना धातू के बाद लगने से पूर्व कालिक करिया बनती है A option में है या B option में है कर C option में है आ और D option में है चुगा तो इसमें सही इसका सही अंसर होगा यानि कर जैसे धातु में खा क्या है धातु है खा कर ठीक है चलिए friends अगला प्रेशन दिखते है ओमा नोकर से दूद मंगवाती है यानि इसमें क्या होता है करता है खुद काम ना करके दूसरे से कराता है तो उमा नोकर से बूद मंगवाती है तो देखते है इसका सही अंसर क्या है A option में हमारा प्राल्थक क्रिया B में है एकर्मक क्रिया C में है सेकर्मक क्रिया और D में है साहिद क्रिया सब्द है आपको बताना है मिरेजुल का बिलोम सब्द है A option में है कठी B में है खराब C में है रूक्च और D option में है कठोर इसका सही अंसर होगा हमारा C यानि रूक्च चलिए फ्रेंट अगला प्रेसन देखते हैं परोक्च का बिलोम सब्द क्या होगा आपको बताना है परोक्च का बिलोम सब्द क्या होगा A option में है हमारा इस्थूल B option में है प्रितियक्ष C option में हमारा अपरोक्च और D में है दिरब्बी है इसका जो सही अंसर होगा हमारा B option होगा यानि कौनस होगा B option प्रितियक्ष यह प्लोक्ष का भिलों क्यों था प्रेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् मैंने आपको बताया था ए और की मात्रा जहां आती है वहां गोर संदी होती है चली फ्रेंट्स अगला प्रसंद दिखते हैं B.I.R. में कौन सी संदी है आपको उताना B.I.R. में कौन सी संदी है A अप्षन में बिसर्द B अप्षन में गुड C अप्षन में सुर और D अप्षन में E.R. तो इसका सही अंईर होगा हमारा E.R. Y.R. संदी में क्या होता है E.R.火лем से पहलREY हमारा आदा वाल होता है, यानि आदा वाल होता है, यह से पहले क्या होता है, आदा वाल होता है, क्या खहलाती हो यक्षन दी, चलिए फ्रेंट्स अगला परशन देखते हैं, आली और आली सब्द योगम का अर्थ है A option में है भौरा सकी C option में है भौरा कली D option में कली और भौरा तो friends इसका सही answer होगा अली इसे याद रखने है तरीका होता है एक अच्छा जैसे यह अली है और सकी सकी में किसकी मतरा लगी है? बड़ी की तो आली में किसकी मात्रे लगी है बढ़ी की तो आली सकी इसी से पहचान पढ़ जाती है आली का क्या हुआ शकी चलिए फ्रेंड्स आगला प्रेशन देखते हैं आज के प्रेक्टिस आट का अंतिम प्रेशन सुमन और सुबन सब्द यूग का अर्थ है आपका उताना है सुमन और सुबन का सब्द यूग का अर्थ है यह उप्शन में पुस्प हनुमान बी उप्शन में पुस्प पुत्र सी में पुस्प जंगल डी में पुस्प और पुत्तृ सुमन क्या होता है हमारा पुस पुत्त है और चलिए फ्रेंड यह थे आज के 25 प्रिसम कैसे लगी वीडियो अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को से लाइक कर देना और झाल झाल